Hello guys, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ good knight gold flash mosquito killer versus all out ultra mosquito killer. Comparison में मैं आपको कितने बाय कितना रूम के लिए परफेक्ट है या फिर है ना किसके अंदर ज़्यादा रिफिल चलती है या फिर किसकी मशीन या फिर बिल्ड क्वालिटी बेहतरीन है, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में कंपेयर करके शो करने वाला हूँ। तो आप भी सोचो कि अच्छा सा मॉस्किटो किलर परचेस करने के लिए आपका बजट अराउंड हंड्रेड रुपीज़ से लेकर टू हंड्रेड रुपीज़ के बीच में है। तो एक Good knight Gold Flash वाला मैंने परचेस किया था वन सेवेंटी का, साथ में तीन रिफिल्स भी आई थी और मशीन भी आया था। और ये ऑल आउट वाला मैंने परचेस किया था हंड्रेड रुपीज के आसपास में, ये दो क्वांटिटी में मैंने परचेस किया था हंड्रेड रुपीज में। और अमेज़न पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, सेम ये कोई टू हंड्रेड टू थर्टी का सेल करा, जो बेस्ट सेलर है इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था, तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए। आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। तो सबसे पहला मशीन का मैं कंपेरिजन शो कर देता हूँ। तो कुछ इस टाइप का आपको ऑल अल्ट्रा का मशीन देखने को मिलेगा। इधर प्लस और डबल प्लस मोड दिए गए, दो मोड है। नीचे की साइड में आप इधर रिफिल लगाना रहेगा। और इसके अंदर एक चीज बेनिफिट है, इसे आप है ना रोटेट भी कर सकते हो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, वर्टिकल डायरेक्शन में। कभी भी आप इसे प्लग में लगाओगे, इसे भी आप प्लग में लगाओगे तो आपको ये वाला फेस जो कि ऊपर के साइड में रहना चाहिए, इस साइड में या फिर इस साइड में या फिर ऐसे आपको नहीं लगाना है। तो इसको आप रोटेशन करके आपके घर में दो की दो पिन वाला प्लग इस तरह हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो आप ऐसे भी यूज कर सकते हो। ओवरऑल पूरी build quality plastic material use किया गया, थोड़ा प्रीमियम आपको लुक वाइज देखने को मिल जाता है। यही गोल्ड फ्लैश की बात करें तो आपको गोल्ड कलर का देखने को मिलेगा। इधर फ्लैश इधर नॉर्मल मोड मेंशन किया हुआ, सामने को लाइट इंडिकेटर, इसके अंदर भी लाइट इंडिकेटर है, वो हिडन है, इधर से लाइट ग्लो होती है। इसे आप रोटेट नहीं कर सकते, ये आपको सीधा ही लगाना पड़ेगा। कोई भी आप जैसे आपके घर पे स्ट्रेट प्लग है तो आप इस तरह इसे टर्न टेढ़ा नहीं लगा पाओगे क्योंकि इसे आप टर्न नहीं कर सकते हो। ओवरऑल ये भी पूरा प्लास्टिक मटेरियल से बना हुआ, इसका भी प्रीमियम मटेरियल है। इसका जो कि बटन है इस तरह ऊपर नीचे करने पे वर्क करता है। अब रिफिल की बात करें तो ऑलमोस्ट दोनों के अंदर आपको सेम क्वांटिटी के रिफिल्स देखने को मिल जाएंगे। दोनों को यूज करना भी बहुत ही सिंपल है। तो इधर आप देख सकते हो ये कुछ ऑल आउट करके इस टाइप का और ये कुछ गोल्ड फ्लैश का इस टाइप है। इसमें एक चीज डिफरेंट है, जैसे कि ये गोल्ड फ्लैश की जो मशीन है इसके अंदर ओनली गोल्ड फ्लैश की ही रिफिल लगती है। वही आपको ऑल आउट के मशीन के अंदर जो आप दूसरे ब्रांड के भी लोगे, मोर्टिन के या फिर दूसरे कोई भी कंपनी के भी लोगे, तो इसकी जो रिफिल है वो भी लग जाती है। तो गोल्ड फ्लैश के अंदर ओनली गोल्ड फ्लैश की ही रिफिल लगेगी, कोई भी दूसरी रिफिल आप यूज नहीं कर पाओगे। तो ये चीज आपको सबसे बड़ा डिफरेंट देखने को मिल जाता है। अब यूसेज की बात करें, यूज करना बहुत ही सिंपल है। इसे आपको जो कि है ना इसके अंदर टर्न करके लगा देना है। इस तरह आप रोटेट करोगे ये आपका लग जाएगा। अब इसके बाद में फिर आपको प्लग में जो कि इसे लगा देना है। ये थोड़ा सा जो कि लॉकिंग सिस्टम है, इसे आपको थोड़ा स्ट्रांगली टर्न करना तो ये टर्न हो जाएगा। फ्लैश वाला आपको है ना ट्वेंटी नाइन से ट्वेंटी एट दिन तक चल जाएगा। अब यूसेज की बात करें कितना दिन ये एक सिंगल रिफिल चलता है, जो कि आपका फ्लैश वाला अराउंड ट्वेंटी नाइन से थर्टी डे चल जाएगा आराम से। उसके बाद में इसकी पूरी रिफिल खत्म हो जाएगी, बाद में चेंज करना पड़ेगा। ये फ्लैश मोड में आप यूज करोगे तो मैं बता रहा हूँ नॉर्मल मोड में आपका दस से पंद्रह दिन ज्यादा चल जाएगा। वही ऑल आउट वाला डबल प्लस मोड में आप यूज करोगे तो अराउंड आपका चल जाएगा thirty one day thirty two day, तो एक दो दिन का ही फर्क है। इसके बाद में आपको इसकी भी रिफिल चेंज करनी पड़ेगी। तो ये रिफिल का यूसेज है। अब एरिया कवर की बात करें तो दोनों हमारे दस बाय पंद्रह के रूम के लिए परफेक्ट है, जो कि डेढ़ सौ स्क्वायर फीट आपका तीन सौ से चार सौ स्क्वायर फीट के करीब है। तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा आपको दो लगाने पड़ेंगे, एक राइट साइड में एक लेफ्ट साइड ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो जिसके कारण आराम से जो भी मॉस्किटो किल वगैरह हो जाए। अब इसे यूज करना किस तरह, जैसे कि आपका कोई भी कमरे वगैरह में यूज कर रहे हो तो उसका विंडो वगैरह या डोर वगैरह ओपन रखिए, वेंटिलेशन के लिए थोड़ा एयर पास होते रहे, पूरा आपको पैक कमरे में इन्हें यूज नहीं करना है। जैसे कि पैक कमरे में यूज करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, पर किसी अस्थमा की बीमारी हो गई, जो कि सांस लेने में प्रॉब्लम होता है, तो मिलनों के लिए जो कि है ना ये जो कि प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो इसके लिए सजेस्ट किया जाता है कि आप है ना डोर या फिर है ना विंडो वगैरह ओपन रखिए। नॉर्मली जो ओपन रखते हैं इतना ही ओपन रखना है, स्पेशली पूरा खोल के नहीं रखना है, बस हवा पास होती रहे। तो इस तरह आपको इसे यूज करना है। और इसे आप प्लग में कनेक्ट करोगे तो इधर लाइट ब्लिंक करेगी। फ्लैश मोड नॉर्मल मोड में डिफरेंट क्या है, तो फ्लैश मोड के अंदर जैसे कि यार ये बस इतना सा डिफरेंट है, जैसे मैं बॉक्स पे शो कर देता हूँ, इधर थर्टी मिनट तक जो कि ज्यादा हीट होगा, ज्यादा वेपर निकलेगा। उसके बाद में चार घंटे तक हमारा नॉर्मल मोड चलेगा। उसके बाद चार घंटे बाद में वापस तीस मिनट में जो कि ज्यादा वेपर निकलेगा। तो इस तरह ये फ्लैश मोड वर्क करता है। वही प्लस प्लस मोड भी सेम आप समझ लीजिए, उसी तरह थोड़े से ज्यादा वेपर्स निकलते हैं, ज्यादा हीट होके तो ज्यादा रिफिल का यूज होता है। नॉर्मल प्लस मोड में आपका जो कि कम रिफिल का यूज होता है, कम हीट होता है। और ये आप जो कि है ना फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहे हो तो प्लस मोड में यूज़ कीजिए, बाद में डबल प्लस मोड में यूज़ कीजिए, तो आपको यूजेज पे ही पता चल जाएगा। प्लस मोड में आपके सारे मॉस्किटो वगैरह किल हो जा रहे हैं, कुछ भी आपको रात को ऐसा मच्छर वगैरह नहीं काटे, तो आप समझ लीजिए प्लस मोड में आपका एकदम बेहतरीन तरीके से काम चल रहा है। अब लास्ट क्वेश्चन आता है दोनों में से कौन सा वाला परचेस करना चाहिए। तो जैसे कि है ना आप ऑल आउट वाला परचेस करोगे तो इसके अंदर आप डिफरेंट रिफिल्स भी लगा सकते हो, मोर्टिन के हो गए या फिर कोई भी दूसरे कंपनी का ओनली रिफिल ही परचेस करना पड़ेगा, मशीन के लिए अलग पैसा नहीं देना पड़ेगा। वही गोल्ड फ्लैश वाले के अंदर आप ओनली गोल्ड फ्लैश के रिफिल लगा सकते हो, बाकी कोई भी रिफिल नहीं लगा सकते, तो आप वो देख सकते हो। बाकी दोनों परफेक्ट है, दोनों बेस्ट है, तो आप अपने घर पे जो कि है ना थीम वगैरह के हिसाब से कुछ सोच रहे हो तो इस हिसाब से आप परचेस कर सकते हो। दोनों हमारे मॉस्किटो वगैरह किल करने में एकदम बेहतरीन है। वही आप नेट परचेस करो या बैट परचेस करो तो पूरी रात बैट से आप मॉस्किटो को नहीं मार पाओगे, फिर बैट से मारने के बाद में आपको पूरा विंडो वगैरह बंद रखना पड़ेगा, नहीं तो और भी मॉस्किटो अंदर ना आ जाए। इसी तरह आप है ना इस तरह की मशीन रहती है, इसके अंदर कोई भी टेंशन नहीं रहता है, आपको बार बार रात को उठ के मारने की जरूरत नहीं पड़ती। और वही आप नेट वगैरह को यूज करो, बेड वगैरह पे नेट लगा के सो, तो फिर आपको जो कि है ना वो भी नेट से बाहर वॉशरूम वगैरह जाना रहता है तो उसे नेट को क्लोज करना ओपन करना वो क्योंकि ज्यादा लंबा पीरियड हो जाता है। सो ऑलमोस्ट दोनों मॉस्किटो किलर मशीन के बारे में मैंने डिटेल में बता दिया। कुछ भी चीज आपको डाउट रहेगा तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। ये गोल्ड फ्लैश वाला मैंने परचेस किया अराउंड 170 के करीब, और ये ऑल आउट वाला मैंने परचेस किया था हंड्रेड रुपीज के करीब, दो क्वांटिटी। और अमेजन पे डिफरेंट डिफरेंट सेलर है, जो बेस्ट सेलर है उसके लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। जब मैंने परचेस किया ऑफर भी चालू था तो हो सके आपको भी कम प्राइस में मिल जाए, आप एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, प्राइस अप एंड डाउन भी होते रहता है। और ये वीडियो आप 2022 या फिर 2023 में देख रहे हो तो सिक्स सिक्स मंथ में हमारे इस टाइप के मशीन अपडेट होते रहते हैं, जो लेटेस्ट वाला रहेगा उनकी लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, वीडियो अच्छा लगा जाता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ऐसे और भी इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.